वूम नमाँ शिवायद दिन ब्रिहस्पतवार फालगून मास अमावस्याति थी है स्रमण नक्षत्र सुबह साथ बजे तक लगा रहेगा उसके बाद धनिष्ठा नक्षत्र प्रारंब हो जाएगा जिसके नक्षत्र स्वामी मंगल देव है चंद्रमा आज रात्री आठ बजे के आसपास तक कुम्भ राशी में प्रवेश कर जाएंगे आज का दिन विशेश है बुद्ध का राशी परवर्तन मकर से कुम्भ में हो चुका है अब कुम्भ राशी में सुक्र, सूर्य और बुद्ध चल रहे हैं आज के जन में जातक हिम्मती, फुर्टीले, दयालू, भावना प्रभान और दृड़ इच्छा सक्ती वाले होते हैं इनकी प्रव्रित्ती जल्दी क्रोधित होने वाली और प्रतिशोध की भावना मन में बनी रहती है यदि सहयोगी लगन और मंगल की इस्थिती अनुकूल रही, तो ऐसे जातक पूर्ण सफल होंगे मेश राशी के जातक आज शारिरिक और मानसिक रूप से पूर्ण स्वर्ष्थ और उच अभिलासी महसूस करेंगे दिड़ इच्छा सक्ती कूट कूट कर भरी रहेगी, हर छेत्र में उत्सा पूर्ण इस्थिती प्रदर्शित होगी चारों तरफ से सफलता और किर्ति की प्राप्ती होगी रुके हुए काम संपन होंगे, नीजे सुख में तनावकून महाल बना रहेगा सहोदरों के बीच गलत फाहमी पैदा हो सकती है सिच्छा प्रतियोगता के छेत्र में सफलता मिलेगी सामाजिक पक्ष अनकूल रहेगा ब्रिश राशी वाले जातक दिन भर शारिरिक वा मानसिक रूप से ठकान महसूस करेंगे घुटने वा तवचा से संबन्धित परेशानी संभावित है ब्यावसाईक गत्विधियों के लिए आपकी पहल लावगायक होगी घार्मिक भावना में ब्रिद्धी होगी किसी से वित्तिय सहयोग की आवसकता पढ़ सकती है पत्नी की सलाह व्यावसाईक उत्थान के लिए सहायक होगी आर्थिक पक्ष अनकूल रहेगा आपके प्रयास सार्थक होँगे मिथुन राशी वाले जातकों के लिए आज कुछ नया करने या नया सीखने वाला दिन है भविस्य की नई योजनाओं के लिए किये गय कारियों में सफलता मिलेगी शिच्छावा प्रतियोगिता में सफलता का दिन है भाग्यवस काम अच्छे होंगे पारिवारिक गायितु की पूर्ति होगी छोटी मोटी यात्राओं का योग बना हुआ है इन सारे कामों से अलग अपने स्वास पर ध्यान देना होगा आपकी दिन चर्या में योगा वा ब्यायाम को शामिल करें इस फूर्ति बनी रहेगी करक राशी वाले जातकों के लिए बढ़े हुए आत्म विश्वास के साथ सफलता का दिन रहेगा किये गए पूरुसार्फ फलिभूत होंगे ब्यावसाई कुन्नती में विशिष्ट व्यक्ति का सहयोग शामिल होगा विरोधियों से बचें साजिस के शिकार हो सकते हैं संतान पक्ष से अनुकूलता मिलेगी किसी समर्वों में बढ़ चड़कर विस्सा लेने का योग बना हुआ है वाद विवाद या न्यायाले से संबंदित मामलों में अनुकूलता बनी रहेगी साम होने के बाद थोड़ा धैर रखना होगा मामसी को तेजना और किसी बात पर टकराहट की संभावना बनती है सिंग राशी के लिए आपकी छमता और कार कुछलता एक विशेश व्यक्तित को परिलक्षित करेगी कार छेतर में सफलता आसानी से मिलेगी आपके निरणे लेने के तरीके लोगों के लिए नजीत बनेंगे पहले नए कारियों को प्राथमिक्ता देते हुए पूरा करें उसके पस्चात रुके हुए काम के लिए प्रयास करें आपकी कारिक छमता को आकरामत ना होने दें पतनी के स्वास पर ध्यान देना पड़ेगा मामा पक्ष से कुछ तनाव की इस्थिती पैदा हो सकती है कन्या राशी के लिए आज पेट संबंधी समस्याएं बढ़ सकती है केतू और चंद्रमा दोनों आपके पांचमे घर में बैठे हुए हैं कारे छमता में थोड़ी गिरावट आ सकती है अपने कारी योजनाओं को निर्बाध गती से संपन्न करने के लिए थोड़ी मशक्कत करनी पड़ेगी हम विरोधियों से सावधान रहें हाला कि मित्र सहयोगियां से अपेक्षित मात्रा में सहयोग मिलता रहेगा जिससे आय संबन्नी निरंतरता बनती रहेगी शाम के बाद थोड़ी थकावट और असमंजस वाली इस्तिती संभावित है मादुरगा की आराधना लावडायक सिद्धोगी तुला राशी के लिए आपकी बौधिक छमता और रचनात्मक प्रयास आपको सफलता के सिखर तक ले जाएंगे जिसमें सासन सत्ता वा सरकारी विभाग की सहायता सामिल होगी आपकी इस रिजनात्मक कारेशैली ब्यावसाइक विकास में सहायक होगी आर्थिक पक्ष की मजबूती बनी हुई है विशिष्ट व्यक्तियों से मुलाकात का योग बना हुआ है सिख्षा प्रतियोगिता के छेत्र में सफलता हासिल होगी मा के स्वास्त के प्रति चिंता बनी रहेगी सामाजिक दाईत्यों के साथ दामबत्य जीवन में भी ध्यान देना पड़ेगा ब्रिश्चिक राशी के लिए स्वास्संबंधी अनुकूलता तो बनी हुई है मगर निरने लेने की छमता में उतार चड़ाओ बरकरार वहेगा क्योंकि राहू आपके भाग भाव में बैठे हुए है जो की चंद्रमा का घर है चंद्रमा के सुभत्त के घटने बढ़ने से आपका आत्म विश्वास और कारेचमता बार बार प्रभावित होती रह रही है जिससे महतपूर्ण डिरने लेने में दिकतों का सामना करना पड़ रहा है पानी की बरबादी और अपव्याय को रोकें आर्थिक और व्यावसाइक पक्ष अनुकूल बना रहेगा ग्रिहोपयोगी वस्तुओं में बृद्धी होगी ओम नमाशिवाय का मानसिक जब करते रहें अनुकूलता मिलेगी धनु राशी के लिए स्वास संबंदी समस्त्याओं पर ध्यान देना होगा पहले से चली आ रही दिकतों के लिए उचित चिकिर्शकीय परामर्ष अति आवस्चक है ब्यावसाइक विकास के लिए किये गए परिश्रम सार्थक होंगे आपके मेहनत के अनुरूप आर्थिक लाव की गती थोड़ी धीमी रहेगी मन की ब्यगरता को किसी के विवाद में शामिल ना करें तनावकून महावल पैदा हो सकता है मन और वाणी को संयमित रखें और अपना काम करते रहें मकर राशी पर आज केतु के साथ चंद्रमा विराजमान है अनावशक ब्यगरता और हर काम के प्रति जल्दवाजी महसूस होगी धैरे की सीमा को बढ़ा कर रखें आपके रचनात्मक प्रियास आर्थिक उन्नति को बल देंगे विशिष्ट व्यक्तियों के मध्य प्रतिनिधित्व करने का मौका मिलेगा सामाजिक जीवन में ग्रस्ता आज बनी रहेगी शाम का समय थोड़ा तनावगरस्थ हो सकता है इन दिनों केसर का टीका लगागर देनिक पुया प्रारम करें कुम्भराशी के लिए आपको शारिरिक और मानसिक रूप से ध्यान रखना होगा मानसिक तनाव और अनावस्चक गगरता संभावित है छोटी मोटी यात्राओं और खर्च की स्थिती आज बनी रहेगी आर्थिक और व्यावसाइक छेत्र मजबूत है आपके रचनात्मत प्रयास सार्थक होंगे भाग वस्काम अच्छे होंगे धार्मिक भावना में बृद्धी होगी देव दर्शन के भी योग बने हुए है वाद विवाद या न्यायाले से संभन्दित मामलों में अनुकूलता मिलेगी अनावश्यक वाद विवाद से अपना समय जाया ना करें मीन राशी के लिए संतान संभन्दी चिंता की प्रमुफता रहेगी काम करने में मन कम लगेगा उत्साह की कमी महसूस होगी अमावश्या का असर आपके उपर बना रहेगा मन में नकारात्मक भाव का पैदा होना विशेश रूप से है कारे छेत्र में मन मुताविक उपलब्धी का ना मिलना संभावित है आर्थिक और व्यावसाइक पक्ष सामान्य रहेगा ग्रिहो पयोगी वस्तूओं में ब्रिध्धी होगी छोटी यात्रा या प्रवास संभव है ओम ब्रिम ब्रिहस पते नमा का मानसिक जब करें अनुकूलता मिलेगी आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमास शिवाय